Good evening everyone, this is CS Rahul Thakwani. Guys, is a fantastic news for us. जितने भी cs students हैं उनके लिए एक बहुत बेहतरीन खबर है। Competition Commission of India में ऑनलाइन internship जो चल रही है वो अब अप्रैल, मई, जून तीन और महीने के लिए ऑनलाइन internship चालू है। जो जो बच्चों को Competition Law में इंक्लिनेशन है, इंटरेस्ट है, वो लोग Competition Law में internship सीधे भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग में कर सकते हैं, सीधा honourable Competition Commission of India में कर सकते हैं। आपको सबको पता है कि हिंदुस्तान में जो कंपटीशन है उसको रेगुलेट करने की जो अथॉरिटी है वो सीसीआई है, और ग्लोबली Competition Law बहुत इवॉल्व हो चुका है। हिंदुस्तान में अभी जो Competition Law आया उसको आकर तकरीबन 11 साल हो गया है, 12 साल हो गया है। Going forward Competition Commission of India बिल्कुल Reserve Bank of India, Securities Exchange Board of India जैसी ही एक अथॉरिटी बन के स्टैब्लिश हो जाएगी। तो मुझे लगता है कि जो जो बच्चों को समय है, जो जो बच्चों के पास एक विंडो है एक दो महीने का या एक आध महीने का, ज़रूर वो यहाँ पर internship करने के बारे में सोचें। सारी डिटेल्स सीसीआई की वेबसाइट पे अवेलेबल है। You can very quickly check out the details in the website. तो जैसे ही आप Competition Commission of India की वेबसाइट में जाएंगे, आपको सीधा व्हाट्स न्यू में जाना, वहाँ पर extension of CCI online internship program आपको दिखेगा। तो जो जो बच्चों का दिसंबर में एग्जाम देना है या जून में uh, सोच रहे हैं एग्जाम देने का, या अभी एक आध you know month वो लोग, क्योंकि ऑनलाइन internship है, आप घर बैठे ही कर सकते हैं। मुझे लगता है बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। सीसीआई में किस तरह से काम होता है, सेक्शन 3, 4, 5, 6 जो आप पढ़ते हैं, चाहे वो एंटी कॉम्पिटिटिव अग्रीमेंट्स हो, अब्यूज ऑफ डोमिनेंट पोजीशन हो, या फिर कॉम्बिनेशन रेगुलेशन से रिलेटेड हो, तो बहुत अच्छा आपको एक उसमें एक रॉ नो एक्सपीरियंस मिल जाएगा। तो ज़रूर आप कोशिश कीजिए इसमें। मेरे कई सारे students हैं जिन्होंने internship की है और they found it very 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 useful. तो ना सिर्फ ये इनरिचिंग है एक्सपीरियंस में, Competition Law डोमेन का तो आपको बहुत अच्छा ज्ञान मिलेगा ही मिलेगा, साथ ही साथ आपका रेज्यूम में आपका सीवी भी बिल्टअप होता है। और आपको सबको पता है कि cs बनने के बाद 3 साल अगर आप Competition Law या इससे रिलेटेड डोमेन में काम करते हैं तो सीधा डेप्यूटी डायरेक्टर की पोस्ट होती है, जहां पर आप लोग डेप्यूटी डायरेक्टर फाइनेंशियल एनालिसिस की जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं और सीधे डेप्यूटी डायरेक्टर बन सकते हैं। एंड इवेंचुअली उसके बाद तो सीधा डायरेक्टर लॉ का डेजिग्नेशन होता है। अगर आप बहुत अच्छा कर गए तो क्या पता मेंबर भी बन जाओ आप, और बिल्कुल पॉसिबल है क्योंकि इसके पहले जो मेंबर थे हमारे doctor C S M S Sahu, जो C S M S Sahu ji हैं वो तो 1990 में उन्होंने cs किया था और वो तो लेजेंडरी है यार, मतलब doctor M S Sahu, C S M S Sahu तो मतलब नाम है यार। मतलब पहले वो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के लिए एडवाइज़र थे, then you know SEBI में वो चीफ जनरल मैनेजर थे, फिर सेबी में होल टाइम डायरेक्टर बने, फिर Competition Commission of India में मेंबर थे। इवेंचुअली जब अभी Insolvency and Bankruptcy Board of India बनाया गया, वहां पर वो चेयरमैन थे जब इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड बना। तो बिल्कुल मुझे लगता है क्यों नहीं आप लोग ये सब कर सकते हैं। ऑफ कोर्स With time you will experience new things. तो मुझे लगता है बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। एक बात मैं इसमें एडिशनली बता दूं कि सारी की सारी डिटेल्स है ना ये एक पेज में अवेलेबल है। Please sit down, read for thirty minutes, पढ़िए इसको अच्छे से। आपको एप्लीकेशन जो डाउनलोड करनी है, एप्लीकेशन फॉर्म जो है internship के लिए अप्लाई करने के लिए, वो वेबसाइट पे ही डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद आप सीसीआई को मेल कर सकते हो। सीसीआई ने मेल एड्रेस भी दिया हुआ है। तो सीसीआई आपकी क्वेरीज वगैरह नहीं इसमें हैंडल करेगी। सीसीआई बोलती कि एक पेज सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, इतना समझ में आ जाता है तो अप्लाई कर दो। <laughs> We are looking forward and ज़रूर वो आपको इन्वॉल्व करना चाहेंगे। तो मेरे भाइयों बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है, ज़रूर अपने cs फ्रेंड्स के साथ शेयर करो। और क्योंकि एग्जीक्यूटिव में 25 मार्क का Competition Law है तो बहुत अच्छा आपको इंसाइट होता है, ओवरव्यू सब्सटैंशियल लॉ का तो पूरा होता ही है। तो मुझे लगता है कि बहुत बढ़िया बिल्टअप होता है और फाइनल में भी ये होता ही है। इनफैक्ट मैं तो बोलूँगा ca बच्चे जो हैं, ca इंटर में हैं, ca फाइनल में हैं, या जो llb students हैं जिनको Competition Law में इंक्लिनेशन है, वो भी अप्लाई कर सकते हैं। It is open for all. एडवो जो llb कर रहे हैं बच्चे, मेरे बहुत सारे students हैं जो अच्छी लॉ यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ रहे हैं, और क्योंकि I have you know frequently मेरी बात होती है, कन्वर्सेशंस होते हैं, तो Competition Law में जो जो इंटरेस्टेड है सब अप्लाई कर सकते हैं। तो मुझे लगता है बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, डू कंसिडर दिस अपॉर्चुनिटी। और गोइंग फॉरवर्ड बस मैं इतना बताना चाहता हूँ कि ये जो लॉ है, Competition Law जो हिंदुस्तान में भी तो 12 साल हुए, इवॉल्विंग स्टेज ही ये बोल सकते हैं। बट अगर आप मैच्योर जूरिस्डिक्शंस देखोगे, यूएस, ईयू बहुत इवॉल्व हो गया है। इनफैक्ट यूएस में तो ये शर्मन एक्ट 1913 और 1920 से ही है। हिंदुस्तान में अनफॉर्चुनेटली हम लोग थोड़ा जो Competition Law हमारा एक्चुअल Competition Law है वो बहुत लेट इन्फोर्स हुआ है। तो मुझे लगता है अभी पायलट कानून है, 10-12 साल ही हुए हैं। अगर इसमें इंटरेस्ट है ज़रूर इसमें जाइए, कोशिश करिए, अप्लाई कीजिए और विश यू बेस्ट लक। कोशिश कीजिए, अगर हो गया तो नथिंग लाइक दैट, नहीं हुआ तो बाद में तो अप्लाई कर ही सकते हैं, लेकिन अगर हो गया क्या बात है, मज़ा आ जाएगी, है ना। तो ज़रूर ट्राई कीजिए। जितने बच्चों ने एक्सपीरियंस किया है उनका एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा है। अभी तक भी जब बात होती है तो first thing that this is sir it was amazing, you know जिस तरह से इस काम होता है, क्योंकि आप रेगुलेटरी में काम कर रहे हो तो बहुत अच्छा आपको अंडरस्टैंडिंग मिल, मिलता है। Uh, मैं मेरा थोड़ा शेयर करता हूँ। मैं भी पहले Competition Commission of India में इम्पैनल्ड था as a resource person, state of Maharashtra, state of Chhattisgarh के लिए। तो मुझे याद है जब मैं वहाँ गया था, जब मैं दिल्ली जाना होता था तो पहले तो यार वर्ल्ड बैंक की जो बिल्डिंग है कनॉट प्लेस दिल्ली में, वहाँ पे ऑफिस था इनका, और अब जो ऑफिस है वो तो और सेक्सी है यार। तो ज़रूर मुझे लगता है कि तजुर्बा लेना चाहिए, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, ज़रूर इसको ट्राई करें और अपने cs फ्रेंड्स के साथ, ca फ्रेंड्स के साथ जो llb में you know खास तौर पे जो बच्चों को इंक्लिनेशन है, सब्जेक्ट के लिए जिनको इंक्लिनेशन है ना, हो सकता है बहुत बच्चों को सिक्योरिटी लॉ ज़्यादा अच्छा लगता है, किसी को कंपनी लॉ ज़्यादा अच्छा लगता है, या किसी को you know रिजर्व बैंक में ज़्यादा इंक्लिनेशन है। मैं कह रहा हूँ ऐसे बच्चों को अगर आप जानते हो जिनको Competition Law में इंटरेस्ट है, उनके साथ शेयर करो, क्योंकि उनके करियर के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगा ये, है ना। सो That's a brief update from CCI. Thank you. Bye bye. This is cs Rahul Thakwani signing off. Like, share and subscribe my channel. Bye bye.